राम राम जी, सभी भाई बहनों को राम राम। मैं हूं babaramdas और आप देख रहे हैं baba ki khari khoti। तो साहब, दिल्ली को नया मुख्यमंत्री मिल गया। कल तक ये चर्चा चल रही थी, कल विधायकों की मीटिंग हुई थी आम आदमी पार्टी वालों की, तो ऐसी चर्चाएं थी कि विधायक, ज़्यादातर विधायक जो हैं आतिशी मार्लेना के नाम पे सहमत नहीं थे। अलग-अलग नामों की चर्चा हो रही थी। पर नटवरलाल ने एक काम पहले ही कर दिया था, आपको ध्यान हो कि जब उसने ये बोला कि मैं, मैं रिज़ाइन कर दूंगा, तो सबसे पहली व्यवस्था जो उसने की थी वो ये की थी कि मनीष सिसोदिया नहीं बनेगा, संजय सिंह भी नहीं बनेगा। तो ये कुछ बड़े नाम थे पार्टी के। हालांकि नटवरलाल जी की ये दिली तमन्ना थी कि दिल्ली वालों को एक राबड़ी देवी किसी तरह मिल जाए, पर राबड़ी देवी को चीफ मिनिस्टर बनाने में बड़ी टेक्निकल समस्याएं भी लोग बता रहे थे कि उसमें बेशक ये प्रावधान है संविधान में कि आप अगर किसी भी सदन के सदस्य नहीं हैं तो भी आप छः महीने तक शपथ ग्रहण कर सकते हैं, मंत्री या चीफ मिनिस्टर बन सकते हैं, पर आपको छः महीने के अंदर चुन के आना होता है। परंतु वो कहते हैं कि अगले छः महीने तक दिल्ली के कोई चुनाव ही नहीं होने हैं, इसलिए इस निर्णय को चैलेंज किया जा सकता है कि तब छः महीने में ये चुन के आ ही नहीं सकती क्योंकि चुनाव ही नहीं होने, अब तो मुख्य चुनाव होना है, पर तब तक विधानसभा भंग हो चुकी होगी, इसलिए वो एक टेक्निकल पॉइंट था। उसके बाद एक बहुत बड़ी एक इशू था कि आम आदमी पार्टी की इमेज पब्लिक में क्या बनेगी। हालांकि नटवरलाल की इमेज नटवरलाल की बन चुकी है, वो दूसरा ला, इस देश का दूसरा लालू यादव सिद्ध हो चुका है। आज इस बारे में कोई गुंजाइश ही नहीं है इस बात में कि अगर आम जनता से पूरे देश में अगर सर्वे करा लिया जाए कि इस देश का सर्वाधिक करप्ट, सबसे काइयां, सबसे धूर्त, सबसे बदमाश, सबसे ज्यादा कनिंग, सबसे बड़ा देशद्रोही अगर कोई नेता है तो वो लोग, मतलब नटवरलाल या कोई आसपास भी नहीं टिकता। पब्लिक भी इसी को बोलेगा नटवरलाल से बड़ा कोई ठग इस देश में अभी नहीं है नेताओं में। ये लालू मुलायम तो उसके आगे बच्चे हैं, चूजे, चूजे नहीं होते, छोटे छोटे बच्चे बेचारे। लालू मुलायम तो कुछ है ही नहीं नटवरलाल की जो है ना काइयापन के आगे, उसकी धूर्तता के आगे ये बच्चे हैं सब।
तो अब नटवरलाल के सामने चैलेंज ये था कि उसको एक कठपुतली बैठानी थी। विधायक मार्लोना जी को पसंद नहीं करते हैं। तो मैंने सुना है, कल भी हमने एक चर्चा की थी वो सत्यपरख वाले हमारे भैया जो हैं कुमार श्रीकांत जी, उनके साथ, कि साहब विधायक जी लोग कह रहे हैं कि नहीं गोपाल राय को बनाया जाए। अब साहब जो भी हुआ तो कल जो नटवर लाल जो है वो मीटिंग छोड़ के चला गया था। आज नटवर लाल ने डिसाइड किया, ये विधायक, एक तो विधायकों से राय लेने का सिर्फ नाटक था, सच ये है कि नटवर लाल ने डिसाइड किया कि दिल्ली का अगला मुख्यमंत्री कौन होगा, and he wants a rubber stamp, yes man, मतलब उसकी कठपुतली। चलिए इसमें कोई बड़ी चीज़ नहीं है, ऐसे बहुत से मुख्यमंत्री हुए हैं जब जो जब जेल गए हैं या जब उन्होंने पद छोड़ा है तो अपनी एक कठपुतली उन्होंने बिठाने की कोशिश की है, पर ज़्यादातर केसेस में वो कठपुतलियाँ जो है ना वो बहुत दिन तक कठपुतली रही नहीं है। वो आप चंपाई सोरेन काल देख लीजिए, आप उसी तरह वो पलटू चाचा जो हैं बिहार वाले, वो भी बैठाए थे, वो जो हैं हमारे क्या नाम है उनका, वो जीतन राम मांझी साहब को। तो जीतन राम मांझी ने क्या किया था, आप किसी को बैठा देते हैं पर छः महीने में जब आप सत्ता लेने लगते हैं तो लोगों को सत्ता सौंपते हुए बहुत दिक्कत होती। चलिए साहब, ये एक पॉइंट है। आज जब आतिशी मार्लोना जी को जब डिक्लेयर किया है नटवर लाल ने, तो हाउ जोन है राज्यसभा की जो सदस्य है स्वाति मालीवाल, स्वाति मालीवाल ने बड़ा जम के विरोध किया है। और स्वाति मालीवाल ने कहा कि साहब ये तो बहुत ही खतरनाक औरत है जिसका नाम मारलोना है, इसके नाम में ही मार लो ना, मार्क्सवाद और लेनिन की जो है का नाम भी इसमें, उसका नाम ही डिराइव होता है इन वामपंथियों से, देशद्रोहियों से। तो स्वाति मालीवाल ने एक आरोप लगाया है कि इसके माँ-बाप जो हैं वो अफजल गुरु को माफ़ी दिला, अफजल गुरु वो जो कि संसद पे हमले का दोषी था, जिसे फांसी की सजा अंत में हुई, उसकी फांसी की सजा माफ़ कराने के लिए आज हमारी जो मुख्यमंत्री जी हैं, इनके पिताजी और माताजी कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा रहे थे, पिटिशंस फाइल कर रहे थे पूरे देश में और दुनिया में, यह प्रोपेगेंडा कर रहे थे कि अफजल गुरु को जो है न्याय नहीं मिला, अफजल गुरु तो निर्दोष है, अफजल गुरु को अपनी सफाई देने का मौका नहीं मिला, उसके साथ जस्टिस नहीं हुआ, उसको अपने बचाव का मौका नहीं मिला। इस प्रकार की दुनिया भर के ये सब दलीलें दे रहे थे। कौन? मार्लोना जी के पिताजी और माताजी, और ये कम्युनिस्ट है। तो आज मैं एक चर्चा सुन रहा था, वहाँ एक विजय विजय त्रिवेदी, विजय विजय त्रिवेदी टाइप के एक पत्रकार महोदय हैं, वो कह रहे थे कि कम्युनिस्ट होना कौन सा पाप है, कम्युनिस्ट होने में क्या बुराई है? हाँ है बुराई। कम्युनिस्ट देशद्रोही होता है, कम्युनिस्ट हिंदू धर्म का विरोधी होता है, कम्युनिस्ट जो है वो अब्राहमिक रिलीजन्स का पिट्ठू होता है, वह इस देश का सगा कभी हो ही नहीं सकता। कम्युनिस्ट वो होता है जो हमेशा चीन के पक्ष में बात करता है, चीन परस्त होता है, भारत द्रोही होता है, इसलिए कम्युनिस्ट होना बुरा है। वहाँ पे उस पैनल में जितने भी पत्रकार महोदय बैठे थे वह इस इतनी बात बोल दे, इनमें उनमें किसी में इतनी ताबी नहीं थी, पर मैं बोल रहा हूँ, लीजिए सुनिए। अच्छा, विजय जो भी है उनका नाम विजय त्रिवेदी ऐसे ही कुछ नाम है, वो सत्यपरक नहीं, नहीं सत्यपरक नहीं, सॉरी, सत्य भारत डॉट कॉम वाला जो है आशुतोष जी का चैनल है, उस पर भी वो बहुत आते हैं। तो साहब उन्होंने एक बात और कही कि अरे हाउ तो आतिशी मार लो ना के माई बाबू थे जो हाउ अफजल गुरु की रिहाई के लिए कोशिश कर रहे थे, तो उससे मार्लोना का क्या संबंध है? मार उनके कुकर्मों की सजा मार्लोना को क्यों ना मिले? अरे भैया एक बात बताओ, सोच के देखिए, एक ठो नाग है ऐसे ऐसे नाग, और एक ठो नागिन है ऐसे, नाग और नागिन ऐसे, मैं तेरी दुश्मन दुश्मन तू मेरा। अब इनका जो अंडा बच्चा होगा वो क्या होगा बताइए विजय त्रिवेदी जी। अरे नाग नागिन का सपोला तो नागिन न होगी, या वो डोढ़ा निकल जाएगा पानी वाला? नहीं ना। अगर जिसके माँ बाप नाग हो और नागिन है तो उसकी औलाद भी जहरीली होगी, काट लेगी, पानी नहीं मांगोगे विजय त्रिवेदी जी। तो जिसके माँ बाप अफजल गुरु की रिहाई के लिए पूरे दुनिया में एजिटेशन कर रहे हैं, अभियान चला रहे हैं, उनकी बेटी भी नागिन होगी, देशद्रोही होगी। ये सबसे बड़ी डिस्क्वालिफिकेशन है, है।
कोई अच्छा, जीतन राम मांझी जी ने जो है <laughs> ट्वीट किया है, मेरे मित्र दिखा रहे हैं मुझे, दिल्ली को राबड़ी देवी मुबारक हो। चलिए साहब, एक फोन भी बज गया, उनको काट देते हैं। तो साहब, दिस इज अ डिस्क्वालिफिकेशन कि तुम्हारे बाप और तुम्हारी महतारी नाग और नागिन है, उनके अंदर देश के खिलाफ जहर भरा है, उन्होंने वो जहर उगला है। तुम खानदानी अफजल गुरु के समर्थक हो, इसलिए हम तुम्हें रिजेक्ट करते हैं। अच्छा, ये सब जो होते हैं ना, ये इंडी कबाल वाले, इनकी बड़ी मजेदार होती है। अभी तक ये हऊ कौन है, टेनी है ना, जो जिसका लड़कवा जो है हऊ जिसकी जीप से कुचल के पांच छह लोग मर गए थे कौन आंदोलन में, तो लड़कवा न कुचल दिया था अपनी जीप से, तो उसके बाप का इस्तीफा काहे मांगता रहता रे तुम लोग? उसके बाप को काहे जो है वो का नाम मंत्रिमंडल से निकालने की बात करता था? लड़कवा न दोषी था, तो तुम लोग तो तीन साल से उसका एजिटेशन करके उस, उसका इस्तीफा मांगते थे, काहे मांगते थे? और वही लोग अब आतिशी मार्लेना का समर्थन कर रहे हैं, या इसका तो बाप मतारी जो है अफजल गुरु का समर्थक है। नहीं, ये सब नहीं चलता है। डोंट बी सेलेक्टिव, ये सेलेक्टिव एमनीसिया नहीं चलेगा। यदि टेनी के बेटे की गलतियों के आधार पर टेनी का इस्तीफा मांगा जा सकता है, तो आतिशी मार्लेना के बाप महतारी के कुकर्मों पर आतिशी मार्लेना को जवाब देना होगा। तो स्वाति मालीवाल ने जो दिल्ली की नई मुख्यमंत्री का विरोध किया है वह एकदम सही है। ये डफली गैंग की सदस्य है, इसकी परवरिश उसी बिल में हुई है जिसमें वो नाग और नागिन रहते थे। ये उन्हीं के रक्त मज्जा से बनी है। ये देशद्रोही गिरोह की औलाद है। ये वो सपोला है जिसके माँ-बाप में देश के विरुद्ध जहर भरा है। दिल्ली वासियों को ये बात याद रखनी चाहिए कि अफजल गुरु की समर्थक आज दिल्ली की मुख्यमंत्री बनी है और आतिशी मार्लेना को इसका हिसाब देना पड़ेगा। मेरे जैसे लोग मांगेंगे।
तो सब अब तो चलिए, अच्छी बात है, आतिशी मार्लेना जी मुख्यमंत्री बन गई हैं। देखते हैं दिल्ली वालों की किस्मत में और क्या कुछ लिखा है। और नटवर लाल जी के बारे में कहा गया है कि अब फुलटू जो है वो हरियाणा में प्रचार करेंगे और पार्टी को राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बढ़ाएंगे। हमारी शुभकामनाएं हैं और मैं दिल्ली वालों से ये उम्मीद करता हूं कि ये जो नागिन आज इस नटवर लाल ने दिल्ली को के ऊपर थोपी है, मार्लेना सपोली, इसका दांत, इसका जो विषदंत है ना, वो अगले चुनाव में तोड़ने की जिम्मेवारी दिल्ली की जनता की है। दिल्ली की जनता को ये पता होना चाहिए। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ फिर से मिलते हैं।